Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए पोशाक बनाएंगे। ये पोशाक आप एक नंबर और दो नंबर के कान्हा जी के लिए बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ईजी है। अगर आप बड़े साइज़ में बना सकते हैं तो ये जो फ्लावर हमने छोटे छोटे बनाए हैं इसे आप थोड़ा सा और बड़ा बनाएं तो आप ये पोशाक बड़े साइज़ में भी बना सकते हैं, या फिर आप ऐसे ही ऐसे सर्कल में बना लें और इधर से प्लेट डाल के बना लें। सिंपल सी प्लेट का जो हमारा बेस आता है वो बना लें तो आप इतनी ही बड़ा डिज़ाइन बना के और थोड़ा सा बड़ा बेस बना के बड़े कान्हा जी के लिए आप ये पोशाक बना सकते हैं, वो भी बहुत ही खूबसूरत लगेगी। तो मैंने आपको एक ही वीडियो में दो तीन तरह से बता दिया जिसे आप बना सकें इसलिए। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और ये जो आप देख रहे हैं ये फ्लावर, इसे बनाना इतना इजी है गाइस, बहुत ईजी है। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आप वीडियो शुरू से लेके एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और एक बार मैं आपको पास से दिखा दूँ पोशाक, ये देखिए कितनी खूबसूरत है, बहुत ही सुंदर है गाइस, बहुत सुंदर। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बना लेते हैं गोपाल जी के लिए ये ब्यूटीफुल सी पोशाक। ये देखिए गाइस, सबसे पहले हमें इस तरह के डिज़ाइन बनाने हैं। आप देखें बहुत ही खूबसूरत है और इसे बनाना बहुत ईजी है, बहुत ईजी। अगर आप बिगनर हैं तो भी बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप फर्स्ट टाइम भी गोपाल जी की पोशाक बना रहे हैं तो भी इसे बना लेंगे। इसे बनाने के लिए हमें दो कलर में फैब्रिक चाहिए। एक तो येलो कलर में हमने शाटन का फैब्रिक लिया है और एक ये देखिए हमने ग्रीन कलर में शाटन का फैब्रिक लिया है। इसमें एक चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगी, आप कोशिश करें कि शाटन का ही फैब्रिक लें। शाटन के फैब्रिक से ये बहुत ही खूबसूरत बनेगा। वैसे तो और भी फैब्रिक से आप बना सकते हैं, बट साटन में ये बहुत सुंदर लगेगा। और साटन में आप इसे हल्का हल्का सा बर्न भी कर सकते हैं। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप साटन के फैब्रिक से ही बनाएं। तो यहाँ पे मैंने साटन का फैब्रिक लिया है। ये ग्रीन वाला जो है ये हमने पाँच इंच लंबाई और चौड़ाई का लिया है और ये येलो वाला जो है हमने साढ़े तीन इंच लंबाई और चौड़ाई का लिया है। सबसे पहले हमने येलो वाले से बनाना है। तो आप क्या करें, इसे ऐसे उल्टा कर लें। उल्टा करने के बाद ये देखिए इसे हम ऐसे ट्रायंगल बनाएंगे। इस तरह हमने मोड़ा और इसके बाद हमने एक बार और इसे मोड़ा। ये देखिए दो बार हमने मोड़ दिया इसे और फिर एक बार और मोड़ेंगे। टोटल तीन बार हमें ऐसे फोल्ड करना है। ये हमने फोल्ड कर दिया। ये देखिए ये हमारा डिज़ाइन बन गया। आप देखिए कितना सिंपल था इसे बनाना, बहुत ही आसान।
अब आप इसे क्या करें, इस तरह से पकड़ लें या फिर किसी से पकड़वा लें। मान लीजिए मेरी आदत है तो मैंने इसे इस तरह से पकड़ लिया। अब मेरी ये उंगलियां फ्री हैं काम करने के लिए। आप इसे किसी एक से पकड़वा लें या फिर ये देखिए मैंने स्टेपलर लिया है, इससे आप पिन भी कर सकते हैं। अब सेकंड वाले को भी हमें सेम तरीके से बनाना है। इसे भी हमने ऐसे उल्टा किया। उल्टा करने के बाद यहाँ से ऐसे इसे हम ट्रायंगल बनाया, ये देखिए, और फिर इसे हमने यहाँ से उठा के यहाँ पे रखा, ये देखिए, और फिर एक बार और हमने मोड़ देना है, यहाँ से उठा के यहाँ पे रखना है। तो ये थोड़ा सा बड़े साइज़ का बना है क्योंकि ये फैब्रिक भी हमारा बड़ा था। ये देखिए ये बन गया। अब हम क्या करेंगे, इसे लेंगे, ये हमने इसे लिया, ये देखिए, और इसे लेने के बाद इसे आपको क्या करना है, इसके बीच में ऐसे डाल देना है। एकदम सिंपल सा तरीका मैं आपको बता रही हूँ। ये देखिए ये हमने डाल दिया, ये हमारी डिज़ाइन बन गई। अब क्या करेंगे, यहाँ से ऐसे पकड़ेंगे और पकड़ने के बाद एकदम यहाँ आधे पे से हम ऐसे सीधी सिलाई लगाएंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे एकदम सेंटर से आधे पे से ऐसे तिरछी सिलाई लगाई है। अभी हमारा यहीं पे स्टिच हो गया है। यहाँ पे सिलाई लगाने के बाद एक सिलाई हम यहाँ से ऐसे सीधी लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लगा के रखी है, आप देखें यहाँ से एक ऐसे सीधी सिलाई लगाई है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए एकदम हल्का सा रखते हुए यहाँ से ऐसे कट करना है और फिर इसे यहाँ से ऐसे कट करना है। ये देखिए इतना कटिंग करने के बाद हम इसे हल्का हल्का सा बर्न कर देंगे जिससे इसमें से कोई भी रेसे ना निकले, यहाँ से यहाँ तक। बस ये हमारा डिज़ाइन बन के कंप्लीट है। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सा लगेगा। चलिए हम इसे हल्का सा बर्न कर लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे कैंडल जलाई है, आप देख लें कि आप कैसे बर्न करेंगे। यहाँ से ऐसे करके इसे हल्का सा बर्न करना है बस, और ये हिस्सा भी इस तरह से बर्न कर देना है। ये देखें एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है। अब बस यहाँ से एक भी रेसे नहीं निकलेंगे। तो साटन के फैब्रिक में आपको यही फ़ायदा है। आप टिश्यू से भी बना सकते हैं, उससे भी अच्छा बनेगा, बट बेस्ट ये साटन में ही रहेगा। ये हमारा हो गया। अब हम इसे असेंबल करते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे काफ़ी सारे डिज़ाइन बना लिए हैं और इसे असेंबल करने के लिए हमने यहाँ पे पाँच नंबर में ये येलो कलर में मोती ले ली है। तो चलिए अब हम इसे जोड़ लेते हैं। और ये देखिए ये हमने डोरी भी ली है, डोरी हम लगाएंगे। सबसे पहले हमें डोरी ही लगानी है जिसे हम बांध सकें। तो देखिए यहाँ पे हम ऐसे करके इसे सिल लेते हैं। यहाँ पे हमें ऐसे सिल देना है। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है गाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये हमने इसे सिल दिया और अब हम इधर आएंगे और यहाँ से अब हमें अपनी ये एक एक मोती लगाते जानी है। सभी डिज़ाइन के बीच में सिर्फ एक एक मोती लगाएंगे और अपना डिज़ाइन टक करते चले जाएंगे। ये देखिए ये हमने इसे टक किया, इसके बीच में हमने ये एक मोती डाल दी। बिल्कुल ऑप्शनल है मोती लगाना, आप चाहें तो लगाएं और चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। जब आप स्किप कर रहे हो मोती तो इसे हल्का हल्का सा ढीला ही सिलें, एकदम टाइट ना करें। ये देखिए हम ऐसे करके सभी पीसेस को यहाँ पे ज्वाइन करेंगे। तो चलिए मैं जल्दी जल्दी से कर देती हूँ।
ये देखिए हमने यहाँ पे इसे लगा दिया और ये हमारी पर्ल भी देखिए दिख नहीं रही हैं, तो इसीलिए मैंने आपको बोला कि लगाना एकदम ऑप्शनल है। आपके पास जो भी कलर हो वो लगा सकते हैं और स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे टोटल मैंने ये देखिए तीन, तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, एक सोलह पीसेस अटैच किए हैं। अब हमें इसे एक बार यहाँ ऊपर से भी सिलना है, नहीं तो ये देखिए ये ऐसे लूज़ फूज होती रहेगी। तो चलिए हम एक बार ऊपर से भी इसे सिल लेते हैं। मैं सुई में धागा डाल लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी कैसे सिलना है। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सुई में धागा डाल दिया है। ये है इसका खुला वाला हिस्सा। ऐसे उल्टा करते हैं और उल्टी साइड से हम सिलेंगे। ये देखिए कैसे सिलना है, यहाँ से हमें ऐसे सिलना है। ये देखिए एकदम सिंपल और आसान सा तरीका मैं आपको बता रही हूँ। अभी हम इसे ढीला करेंगे, पहले सिल लेते हैं सभी को। ये देखिए बारी बारी से आपको सभी पीसेस को सिलना है। एकदम सिंपल और आसान सी ड्रेस है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको बनाने में। ये देखिए, और बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाएगी, टाइम भी नहीं लगता है इसे बनाने में। आप आसानी से अपने कान्हा जी के लिए बना सकते हैं। यहाँ से हम इसे इस तरह से सिलेंगे। ये देखिए हमने सभी पीसेस को अटैच कर दिया। अब यहाँ से हम इसे गोल कर लेते हैं, ढीला करेंगे तो ये हमारा गोल हो जाएगा। और प्रॉपर एक राउंड शेप दे के हम टाइट नॉट लगा देंगे, जिससे ये उससे अधिक ना खुले। ये देखिए यहाँ पे इसे हमें हल्का हल्का सा ऐसे करके ढीला करना होगा। ये देखिए अभी हमारे सारे पीसेस अटैच हो गए हैं और एकदम अच्छा सा ये हमारा प्रॉपर राउंड शेप भी आ गया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इसे कट कर देंगे। नॉट लगा के हमें कट कर देना है। यहीं पे बिल्कुल खींचेंगे नहीं, आप जितने पे है उतने पे ही हम टाइट नॉट लगाएंगे। ये देखिए हल्का सा सरक गया था, इसे मैंने सही कर लिया। यहीं पे हम एक टाइट सी नॉट लगा देंगे।
ये देखिए, ये हमारा नीचे का घेर रेडी हो गया है। कोई दिक्कत नहीं होगी आपको पहनाने में, आप आसानी से अब पहना लेंगे इसे। तो ये हमारा नीचे का घेर रेडी हो गया है। यहाँ से ये खुलेगा तो पहनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम चोली बनाएंगे। तो चोली के लिए आप देख लें, हमने यहाँ पे ये आठ इंच लंबाई और डेढ़ इंच चौड़ाई का फैब्रिक लिया, इसे बीच से ऐसे फोल्ड करके एक बार प्रेस लगा दिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से एक सिलाई लगाएंगे और उसे हल्का हल्का सा बर्न कर लेंगे। जैसे यहाँ पे कोई रेसे ना निकले। शटन वाला फैब्रिक हमने लिया है और येलो कलर की लेस है, ये एक बार यहाँ से अटैच करेंगे। चलिए मैं इतना काम करते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे इसके ऊपर ये लेस अटैच कर दी। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे डबल करेंगे और डबल करने के बाद कट कर देंगे। ये हमने बीच से कट किया। अब इसे हम यहाँ पे ऐसे तिरछा सिलेंगे। चलिए सिल लेते हैं, फिर आगे दिखाऊंगे क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे इसे ऐसे तिरछा सिल दिया है। अब इसे हम खोलेंगे और खोलने के बाद ये डोरी इसके ऊपर रखेंगे और सिल देंगे। बस ये हमारी चोली भी रेडी है। चलिए सिल लेते हैं, फिर आगे दिखाऊंगी आपको। ये देखिए, यहाँ पे हमारी चोली भी बन गई है। ये एक साइड से ऐसे एक कंधे पे आएगी और दूसरे साइड से दूसरे कंधे पे आएगी। फिर हम यहाँ डोरी की हेल्प से इसे पीछे से बांध देंगे। देखिए, एकदम इजी सा तरीका मैंने आपको बताया। ये देखिए, बहुत क्लियर तरीके से मैंने सब कुछ आपको वीडियो में समझाया है। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। देखिए, यहाँ से ऐसे चोली आएगी और ये डोरी हम पीछे से बांधेंगे, पीछे वाली। ये देखिए, एकदम सिंपल और आसान तरीके की पोशाक है। आप आसानी से बना लेंगे अपने गोपाल जी के लिए और देखने में एकदम यूनिक और बहुत ही खूबसूरत लगेगी। ये देखिए, ये डोरी हम पीछे कर देते हैं। इधर से इसे भी हमने पीछे कर दिया। ये हो गई और ये आ गई हमारी ड्रेस। यहाँ से डोरी को ढक लेते हैं। वैसे भी ये लंबी चोली है, आपकी डोरी ढकी जाएगी। ये देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। मैं अगर उठा के दिखाऊं तो आप ये देखें, बहुत ही सुंदर है और इसे बनाना बहुत ईजी था। तो आशा करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।